Hi friend, welcome to my channel Soni Chadda Macrame art. देखिए यहाँ पे मैं ये लेमन कलर का झूमर बनाऊंगी और यहाँ पे मैंने ये तीस धागे ले लिए हैं, टोटल तीस धागे, और एक धागा मैंने तीन मीटर का काट के लिया है। ये लाइटर और ये सीजर और ये रिंग मैंने लिया है छः इंच का, और ये दूसरा रिंग लिया है मैंने आठ इंच का, और ये तीसरा रिंग लिया है मैंने बारह इंच का, और ये एक्स्ट्रा धागा लिया है मैंने डेढ़ मीटर का काट के। अभी मैंने यहाँ पे सभी धागे ले लिए हैं एक साथ, और उस धागे से मैं इसको ऐसे नोट लगाऊंगी, एक बार नीचे से और एक बार ऊपर से निकाल के धागे को, इस सभी धागों को ऐसे कवर करूंगी और इसका झूमर का टांगने का बनाऊंगी ऊपर का। देखिए ये बना दिया है। और यहाँ से भी मैंने एक धागा निकाला और ऐसे खींच खींच के सभी धागों के ऊपर से लेके आई आ रही हूँ, और ऐसे थोड़ा टाइट टाइट सा ये कवर करना है और इसको भी थोड़ा सा बना के बंद करना है। देखिए ये बना लिया मैंने। अभी मैंने यहाँ पे चार धागे लिए, चार धागे लिए हैं और सिंपल नोट लगाऊंगी मैं ऐसे ऐसे सिंपल नोट लगा लगा के मैं ऐसे ये एक एक लाइन पूरी करूंगी। फिर से चार धागे उठाए और सिंपल नोट लगानी है। देखिए यहाँ पे मैंने ये तीन लाइन पूरी कर ली है ऐसे ही सिंपल नोट लगा लगा के, और अंदर से धागा जो बच जाता है उसको भी यहाँ पे खींच के थोड़ा सा सिंपल नोट लगा रही हूँ मैं। फिर अंदर कोई धागा रह गया उसको भी ऊपर की ओर खींच के और सिंपल नोट लगानी है। ये साथ साथ इसके पास में हो जाएगा ये, और सभी धागे ऊपर की ओर आ जाएंगे। यहाँ पे मैं ये सिंपल नोट लगा लगा के ये दस लाइन पूरी करूँगी मैं। पहले एक लाइन पूरी करनी है, फिर दूसरी लाइन पूरी करनी है, फिर तीसरी लाइन पूरी करनी है, ऐसे सिंपल नोट लगा लगा के, और टोटल लाइन मैं दस लाइन पूरी करूँगी।
ये गोल टाइप में हो गया है इसके पास पास में। देखिए फिर मैंने नीचे ये सिंपल नोट लगा दिए हैं। पहले मैंने ये दो इंच का धागा लूज छोड़ दिया और फिर सिंपल नोट लगाई है, वही चार धागे पकड़कर। ये सिंपल नोट थोड़ी आराम से लगानी है, नहीं तो खिंच के ऊपर चली जाएगी ये नोट। और दो इंच का धागा लूज छोड़ना है और फिर नोट लगा के तीन इंच का धागा नीचे छोड़ना है और फिर छः इंच का रिंग डाल लूँगी मैं। ये डाल लिया मैंने छः इंच का रिंग और फिर मैं इसमें नीचे बीड्स डालूँगी। बीड्स लाइन बीड्स डाल के एक एक लाइन पूरी करूँगी। देखिए यहाँ पे मैंने एक छोड़ दी है, ये इसमें डाल के बीड्स दस बीड्स डाले हैं मैंने यहाँ पे। और ऐसे ये सिंपल नोट लगाऊंगी बीड्स के ऊपर, फिर बीड्स, फिर सिंपल नोट, फिर बीड्स, फिर सिंपल नोट। यहाँ पे मैंने एक साथ डाल लिए हैं दस बीड्स और फिर सिंपल नोट लगा रही हूँ मैं। बीड्स को ऊपर किया, फिर सिंपल नोट लगाई, फिर बीड्स को ऊपर किया, फिर सिंपल नोट लगाई। टोटल मैंने हर लाइन में मैंने दस दस बीड्स डाले हैं। और मैंने ये नीचे फिर बारह इंच का रिंग ले लिया और रिंग पे मैंने सभी धागों को ऐसे अटैच कर रही हूँ नोट लगा लगा के। और इन को ऐसे नोट लगा लगा के इनमें बीच में गैप हो गया है और इसके अंदर मैं धागा डाल लूँगी गैप के अंदर। देखिए ये सभी धागे मैंने रिंग पे अटैच कर लिए। अब मैं इसमें ये धागे डाल रही हूँ और टोटल धागे मैंने यहाँ पे तिरपन लिए हैं और एक धागे को मैंने एक एक मीटर का काट के लिया है। ये धागा ऐसे रिंग के अंदर से लिया, फिर नोट लगाई, फिर एक धागे से ऐसे नोट लगाई, पूरे धागे से ऐसे ही ये रिंग कवर करना है। और इन गैप के अंदर मैंने ये चार चार धागे डाल के पूरे रिंग को ऐसे कवर कर दिया। देखिए मैंने यहाँ पे ये सब धागे डाल लिए हैं और यहाँ पे मैं अब बीड्स डालूँगी। चार धागे उठाकर इसके अंदर मैंने ये बीड्स डाल लिया दो धागे के अंदर और फिर एक एक धागे से ऐसे नोट लगाई, सिंपल वाली नोट है ये। और फिर दूसरे चार धागे उठाए यहाँ से। ये ऐसे ही पूरी एक लाइन करनी है। और यहाँ पे ये बीड्स बयालीस लगेंगे एक लाइन में और मैं यहाँ पे तीन लाइन पूरी करूँगी ये बीड्स डाल के, बयालीस बीड्स डाल के।
रिंग के ऐसे ही ये घेरा बना के पूरी तीन लाइन पूरी करूँगी मैं ऐसे बीड्स डाल डाल के, इसका ये डिज़ाइन बन जाएगा। चार धागे उठाए, फिर मैंने यहाँ पे बीड्स डाला, फिर सिंपल नोट लगाई। देखिए मैं एक साथ तीनों लाइन लेके चल रही हूँ। फिर मैंने चार धागे उठाए, फिर फिर नोट लगाई, सिंपल वाली नोट। देखिए फिर दूसरी लाइन में भी दो धागे उठाए बीच के और उसमें बीड्स डाला, ये बीड्स डाल दिया, फिर सिंपल नोट लगाई। फिर तीसरी लाइन के भी ये बीच के दो धागे उठाए, तीन लाइन हो गई है एक साथ। फिर इसके नीचे मैं पत्ती का डिजाइन बनाऊंगी। देखिए फिर सिंपल नोट लगाई। यहाँ पे ये थोड़ी खींच के नोट लगानी है ताकि इसका अच्छा घेरा बन जाए। फिर सिंपल नोट लगाई बीड्स डाल के। देखिए मैंने ये तीन लाइन पूरी करके अभी मैं यहाँ पे पत्ती का डिज़ाइन बनाऊंगी। मैंने यहाँ पे सात बीड्स की पत्ती का डिज़ाइन बनाऊंगी मैं। सात बीड्स होने चाहिए उस पत्ती के अंदर। और फिर मैंने ये बीड्स डाले, फिर मैं सिंपल नोट लगा रही हूँ। इस पूरे jumer में सिंपल नोट ही लगेगी, सिर्फ सिंपल नोट से ही डिज़ाइन बना है इस पूरे jumer का। देखिए पूरे में ही सिंपल नोट लग रही है, बीड्स डाले और सिंपल नोट लगाई। देखिए ये पत्ती ऐसे बन के आएगी। ये मैंने और पत्ती बना ली है, सिर्फ ये एक छोड़ रखी है। अभी देखिए मैंने ये यहाँ पे हम सात बीड्स डालेंगे, फिर छः बीड्स डालेंगे, फिर हम पांच बीड्स डालेंगे, फिर हम चार बीड्स डालेंगे, फिर तीन, फिर दो, फिर एक। ये ऐसे एक बीड्स डाल के लास्ट में ये पत्ती का डिज़ाइन बन के आ जाएगा। देखिए ये लास्ट बीड्स है इस पत्ती का, और फिर सिंपल नोट लगा दी मैंने। फिर यहाँ से मैं ऐसे कैंची से काट दूंगी इनको, इन धागों को। यहाँ पे दो इंच का धागा छोड़ के मैंने कैंची से काट दिया था और बेल्स डाल ली है नीचे। अभी मैं यहाँ पे धागा डालूंगी नीचे एक रिंग डालने के लिए। देखिए कैंची की सहायता से मैं यहाँ पे दो धागे फंसाऊंगी।
ये ऐसे ही ये दो धागे फंसा के यहाँ पे मैंने दो लाइन छोड़ी और एक लाइन में मैंने धागे फंसाए, फिर दो लाइन छोड़ी, फिर एक लाइन में मैंने धागे फंसाए, ऐसे किया है। टोटल यहाँ पे ये पंद्रह लाइन है। और देखिए ये ऐसे सिंपल नोट लगा लगा के ये ऐसे बद्दी टाइप की बनानी है, ऐसे सीधे लेके जाके। यहाँ पे मैंने ये नोट टोटल पैंतीस लगाई हैं, सिंपल नोट पैंतीस लगा के, और फिर इसमें रिंग डालना है आठ इंच वाला रिंग। देखिए ये सिंपल नोट लगा रही हूँ मैं बार बार, एक साइड से निकाला फिर दूसरी साइड से निकाला, ऐसे लगती है ये सिंपल नोट। देखिए मैंने यहाँ पे फिर ये आठ इंच का रिंग ले लिया है और इस पे मैं ये सभी बादी ऐसे अटैच करूँगी। एक एक धागे से ऐसे नोट लगाऊंगी मैं, एक बार निकाला फिर दूसरी बार निकाला धागा, फिर दूसरी बार निकाला, ये नोट ऐसे लग जाएगी एक एक धागे की। ये सभी ऐसे नोट लगा के पूरे रिंग पे मैं ऐसे अटैच कर लूँगी। ये पांच पांच बद्दी हैं ये ऐसे। फिर ये दूसरी बद्दी ली, उससे भी ऐसे ही एक एक धागे से ऐसे नोट लगाई और फिर इसमें भी ऐसे ही गैप रह जाएगा, फिर मैं उसके अंदर यहाँ पे धागे डाल लूँगी। पूरे धागे पर मैं ये सभी ऐसे बद्दी अटैच कर लूँगी नोट लगा लगा के। एक बार निकाला धागा फिर दूसरी बार निकाला, ये ऐसे अटैच हो जाएंगी सारी बद्दी। फिर मैं यहाँ पे ऐसे मैंने ये सब में धागे डाल लिए हैं। यहाँ पे मैंने आठ आठ धागे डाले हैं गैप के अंदर, आठ धागे लिए ऐसे डाले और फिर एक धागा से ही ऐसे निकाल के ये नोट लगाई खींच के, फिर दूसरी साइड से भी ये धागा ऐसे निकाला और नोट लगाई, फिर दूसरा धागा भी रिंग के अंदर से ऐसे नोट लगाई। ये पूरे गैप के अंदर मैंने यहाँ पे आठ आठ धागे फंसा लिए हैं और रिंग को ऐसे कवर कर दिया है पूरे को। जैसे मैंने ऊपर ये पत्ती का डिज़ाइन बनाया है वैसे ही मैं नीचे भी ये पत्ती का डिज़ाइन बनाऊंगी और चार धागे उठाकर बीड्स डालूंगी। देखिए मैंने यहाँ पे फिर चार धागे लिए हैं और इसमें दो धागे के अंदर बीड्स डाला।
ये डाल दिया, फिर नोट लगाई, सिंपल नोट लगाई। जैसे मैंने ऊपर तीन लाइन पूरी करी थी ना, ऐसे ही यहाँ पे मैं तीन लाइन पूरी करूँगी। ऐसे ही ये बीड्स डाल के मैं पूरी लाइन करूँगी। जैसे ऊपर की है मैंने, वैसे ही मैं ये नीचे करूँगी। देखिए ऐसे ही ये बीड्स डाल डाल के। और यहाँ पे मैंने टोटल बीड्स पच्चीस यूज किए हैं एक लाइन में, फिर दूसरी लाइन में पच्चीस बीड्स, फिर तीसरी लाइन में पच्चीस बीड्स। ऐसे एक लाइन पूरी कर ली मैंने। फिर दूसरी लाइन, इसमें भी बीच के धागे लिए और इसमें बीड्स डाला, फिर सिंपल नोट लगाई, ये सिंपल नोट लगाई बीड्स डाल के, और फिर तीसरी लाइन भी ऐसे ही करनी है। देखिए मैं एक साथ लेके चल रही हूँ तीनों लाइन को बीड्स डाल के। अभी दूसरी लाइन में मैंने बीड्स डाला, फिर सिंपल नोट लगाई। यहाँ पे भी थोड़ा हम खींच के सिंपल नोट लगानी है ताकि इसका घेरा अच्छे से हो बन जाए। फिर तीसरी लाइन में मैंने बीड्स डाला, फिर सिंपल नोट लगाई। ये तीन लाइन पूरी करके फिर मैं यहाँ पे पत्ती का ही डिज़ाइन बनाऊंगी जैसे ऊपर बनाया है। ऊपर की लाइन में मैंने सात बीड्स के अंदर पत्ती का डिज़ाइन बनाया है और यहाँ पे मैं पांच बीड्स के अंदर का पत्ती का डिज़ाइन बनाऊंगी। फिर सिंपल नोट लगाई। देखिए ये पूरी लाइन मैंने कर ली है और फिर यहाँ पे मैंने ये पत्ती बना दी है और एक पत्ती यहाँ पे मैंने छोड़ दी। अभी यहाँ पे बना के दिखाऊंगी। यहाँ पे पांच बीड्स हैं, यहाँ पे सेवन बीड्स हैं ऊपर और नीचे पांच बीड्स हैं। और फिर बीच के धागे उठाए, उसमें बीड्स डाला, फिर सिंपल नोट लगाई, एक बार निकाला, फिर दूसरी साइड से निकाला धागा, ऐसे ये सिंपल नोट लग गई। फिर दो धागे उठाए बीच के, उसमें बीड्स डाला और फिर सिंपल नोट लगाई। यहाँ पे मैंने ऊपर पांच बीड्स हो गए, फिर नीचे चार बीड्स हो जाएंगे, साइड साइड में दो दो धागे कम हो जाएंगे। ये तीन बीड्स आ गए अभी नीचे, फिर नीचे दो बीड्स आ जाएंगे, फिर नीचे एक बीड्स आ जाएगा, फिर ये पत्ती का डिजाइन बन जाएगा।
फिर बीच के दो धागे लिए, फिर बीड्स डाला, फिर सिंपल नोट लगाई, फिर यहाँ पे एक बीड्स आएगा, अभी दो बीड्स आके फिर एक बीड्स। और यहाँ से मैं ये धागे काट दूँगी फिर साइड से ये पत्ती बना के। देखिए मैंने ये धागे काट लिए हैं साइड से और इसमें मैं अभी बेल्स डालूँगी और फिर यहाँ से थोड़ा सा जला के इनको ऐसे चिपका लूँगी और पूरे में ही ऐसे ही बेल्स डालूँगी। हाय फ्रेंड, पूरा बन गया झूमर।